नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। तो आज हम निबंध पर चर्चा करेंगे। जैसा कि आपको पता है कि आगे मेंस का एग्ज़ाम होने वाला है और मेंस के एग्ज़ाम में कहा जाए कि एक नंबर से लेकर के 45 नंबर तक का वेरिएशन देखने को मिल रहा है। कहने का मतलब है कि सबको लगभग कॉमन मार्क्स क्या है, 100 नंबर, 100 नंबर सबको मिल रहा है, लेकिन 145 नंबर भी किसी को मिल रहा है। तो कहने का मतलब है कि 100 से लेकर 145 के बीच का जो डिफरेंस है वो क्या कर रहा है, निबंध पेपर के कारण ही आपका चयन पीएससी के किसी पद पर होगा या नहीं, इसका वो निर्णय कर दे रहा है। इसलिए कहना चाहिए कि निबंध की क्या है, निर्णायक भूमिका है किसमें, आपके मुख्य परीक्षा के चयन में। ठीक है, तो क्या निबंध है जो अभी चर्चा के विषय बने हुए हैं, उन विषयों पर हम विशद चर्चा करेंगे। इस तरह के जो निबंध है, जो हम अंतर्राष्ट्रीय और राष्ट्रीय स्तर के निबंध जो हमने लिखा हुआ है, ये हमारे टेस्ट सीरीज प्रोग्राम के तहत शुरू किया गया। और टेस्ट सीरीज प्रोग्राम जो है, इसमें टेस्ट सीरीज हमारे यहाँ का ये दोनों ही मोड पर जारी है, यानी कि ऑनलाइन मोड पर तो है ही, इसके अलावा ऑफलाइन मोड पर भी ये टेस्ट सीरीज चल रहे हैं। ठीक है, तो जिस पर आप हिस्सा बन सकते हैं। तो ज़्यादा समय बर्बाद ना करते हुए हम क्या करते हैं, एक एक करके टॉपिक पे आते हैं। तो जो पहला टॉपिक है वो है किसान आंदोलन, समस्या और इसका समाधान, यानी कि कारण क्या है, उसकी समस्या का कारण और समाधान, इस पर हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं कि भूमिका। भूमिका देखो, करंट अफेयर का ये क्या है, निबंध है, इसलिए हमने निबंध कैसा शुरू किया, करंट अफेयर के रूप में ही शुरू किया। हाल ही में एक किसान आंदोलन देखा गया जो कैसा है, 2019 का अनुरूप है, क्योंकि देखो ये जो किसान आंदोलन है वो केवल 2024 का किसान आंदोलन नहीं है, वो क्या है, 2019 का विस्तार है। इसलिए मैंने क्या किया यहाँ पर, हाल ही में 2019 के किसान आंदोलन जैसा ही एक आंदोलन पंजाब, हरियाणा और पश्चिमी उत्तर राज्यों में देखने को मिला। आखिर इस आंदोलन का क्या कारण था? तो पहले तो मैंने बताया कि क्या देखने को मिल रहा है, मैंने बता दिया पंजाब, हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, यहाँ पर आंदोलन फैल रहा है। इसके बाद मैंने क्या किया, आखिर इस आंदोलन का क्या कारण है, <clears throat> क्या कारण था, यानी 2019 में क्या कारण था और क्यों इतनी जल्दी यह चर्चा का विषय बन गया। 2019 में सरकार ने तीन कृषि कानूनों की व्यवस्था की थी जिसके खिलाफ आंदोलन, जिसके खिलाफ किसानों ने आंदोलन किया था। ये बात भी बतानी पड़ेगी कि पिछले साल आंदोलन जब हुआ 2019 में, तो फिर क्यों कारण से हुआ, और कारण से हुआ तो सरकार ने उसका क्या निदान निकाला था कि सरकार ने उनकी मांगे मान ली थी और वायदे भी कर दिए थे, यानी कि क्या क्या तीन बिलों को लेकर के वापस लाई और वायदे भी कर दिए। यानी कि क्या 2019 में सरकार ने इस आंदोलन को खत्म करने के लिए सरकार से वादे किए, किसानों से वायदे किए कि हमको इसका क्या करेंगे, इस वायदे को हम पूरा करेंगे, लेकिन उन्होंने वायदा पूरा नहीं किया। परिणाम स्वरूप क्या हुआ, अभी 2024 का आंदोलन हमको देखने को मिलता है। तो देखो 2024 का आंदोलन, तो पहला यहाँ पर कारण इन लोगों ने क्या वायदे किए थे, तो देखो पहला वायदा किया था केंद्र सरकार ने कि सभी फसलों पर हम क्या करेंगे, एमएसपी दे देंगे।
दूसरा कहा कि किसानों के खिलाफ जो भी मुकदमे हुए हैं वो हम क्या कर लेंगे, वापस ले लेंगे। तीसरा काम कहा कि किसानों को प्रदूषण मुक्त कानून जो भी है, जैसे कि आपने सुना होगा कि हरियाणा में पलारी जलाने का एक मामला आता है, तो पलारी जलाने से क्या होता है, प्रदूषण फैलता है, फॉग फैल जाता है, पूरी दिल्ली की जो यातायात व्यवस्था वो ठप पड़ जाती है। तो इस तरह के कानून से उनसे क्या करेंगे, बाहर रखेंगे, ऐसा वादा किया गया। इसके अलावा सरकार किसानों का पूरा कर्जा माफ करेगी। देखो कितना बड़ा ये वादा है, पूरा कर्जा माफ करेगी। ये आसान काम नहीं था, लेकिन फिर भी ये वादा किया गया है किसानों से। इसके अलावा किसानों व खेतीहर मजदूरों को पेंशन दी जाएगी, ये भी एक वादा किया है इन लोगों ने। पेंशन दी जाएगी कहने का मतलब क्या हुआ कि सरकार किसान होने के कारण पेंशन देगी। अभी सोचो, सरकारी नौकरी है तो पेंशन दे रहे हैं, समझ में आता है, निराश्रित है तो पेंशन दे रहा है, वरिष्ठ नागरिक है तो पेंशन दे रहा है, लेकिन ये पेंशन किसानों को दी जाएगी, ये बड़ा अतरंगी सा वादा है। आगे देखो कि विद्युत संशोधन विधेयक 2020 जो है वो जल्द आने वाला है, इसको लेकर के भी क्या किया गया, वादा किया गया कि इसको रद्द कर देंगे जो किसान विरोधी माना जाता है। यानी कि क्या, किसानों को बहुत सारी बिजली फ्री भी मिलती है तो उसको भी हम क्या कर देंगे, इस विद्युत संशोधन विधेयक जो इसमें प्रावधान है उसको रद्द कर देंगे। ऐसा वादा केंद्र सरकार ने किससे किया है, किसानों से। ठीक, अब क्या कारण है कि किसान जो है वो विरोध कर रहे हैं और आंदोलन कर रहे हैं, उसका कारण देखें तो पहला है कि सरकार क्या कर रही है, एमएसपी की जो गारंटी है उसको दी जाएगी कहा है और दी नहीं है। एमएसपी की गारंटी देना बहुत बड़ी बात है। एमएसपी का मतलब, मतलब है मिनिमम सपोर्ट प्राइस, यानी कि मिनिमम सपोर्ट मतलब न्यूनतम समर्थन मूल्य उसको कहते हैं। न्यूनतम समर्थन मूल्य का आशा होता है कि सरकार क्या करेगी, एक कम से कम निर्धारित कीमत जो फसल बोने से पहले क्या कर दी गई हो, यानी काटने से पहले कहो, काटने से पहले क्या कर दी गई हो, फसल को आ, कहना चाहिए कि उन लोगों ने एक वादा कर दिया कि इस कीमत पर हम खरीदेंगे सरकार ने, उसको क्या कहते हैं एमएसपी, इसका वादा किया। दूसरा, व्यावसायिक कृषि, उसकी शर्तें निर्धारित अभी तक के नहीं है, क्योंकि जो ये तीन कानूनें आई थी, ये तीन कानून आई थी, इसमें जो शर्तें हैं वो पूरी तरीके से निर्धारित नहीं हो पाई थी और आज तक निर्धारित नहीं है। इसमें सरकारी पदाधिकारियों की जो भूमिका है उसको लेकर के भी विवाद हुए थे। ठीक है, तो ये हो गया। तीसरे नंबर पर किसानों की मांगे नहीं मानी गई, हमने देखा ही, ये भी कारण है। व्यावसायिक कृषि के विवाद समुचित समाधान नहीं कर पाया है। ठीक बात है, एक तो व्यावसायिक कृषि निर्धारित नहीं है और जो व्यावसायिक कृषि हो भी है, भारत में थोड़ी बहुत की गई है व्यावसायिक कृषि, उसका आज तक समुचित समाधान सरकार ने नहीं किया। यहाँ पर क्या है, सरकारी तंत्र के भ्रष्टाचार का आरोप बार बार आया हुआ है। ठीक है, तो ध्यान में रखना। इसके अलावा किसानों के ऋण संबंधी सुगमता में कमी लाई जाए, यानी कि किसान अगर ऋण लेता है तो बड़ी तकलीफें झेलता है, उसको बहुत एक प्रक्रिया में, जैसे मोबाइल में होता है ना आजकल के, एक ऐप डाउनलोड कर लिए और लोन आपका सैंक्शन हो गया, इतना ही सक्षम, इतना ही सरल बना दिया जाए ऋण व्यवस्था को तो कितना अच्छा होगा, लेकिन सरकार ऐसा नहीं कर रही है। तो ये क्या है, यहाँ पर किसानों के आंदोलनों का ये कारण है, ठीक है। आगे देखें कर्ज माफी, कर्ज माफी को लेकर के क्वेश्चन आएगा तो कर्ज माफी समाधान नहीं है, आपको यहीं पर बोल करके बता देना चाहिए, क्योंकि देखो कर्ज माफी जो है वो ऐसा टॉपिक है कि जहां पर आप कर्ज माफी किसान का कर देना चाहिए ये कहोगे तो भी किसान के आप समर्थन में तो दिखोगे, इन सरकार कभी करेगा नहीं, करेगी नहीं। दूसरा, सरकार वादा कर देगी कर देंगे, लेकिन कर नहीं सकती, क्योंकि हुआ क्या है देखो, दो बार अभी तक के भारत सरकार ने क्या किया है, किसानों का कर्जा माफ किया है। पहला कब किया गया, उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में किया गया, जब किसानों को कितना दस हजार रुपये माफ किया गया, और 2008-9 में भी किया गया था जब पच्चीस हजार रुपये का कर्जा माफ हुआ था। तो ये माफ करने का क्या फ़ायदा हुआ, माफ करने का फ़ायदा से ज़्यादा क्या हुआ, नुकसान हुआ। किसानों ने एक तरह की डिमांड इसमें करनी शुरू कर दी और भारत के राजस्व पर बोझ बढ़ना शुरू हो गया। ठीक, कर्ज का माफी कोई परमानेंट समाधान इसलिए नहीं है, स्पष्ट तौर पर आपको क्लियर कर देना है। छोटे छोटे जमीन के टुकड़े वाले किसानों की संख्या साठ फीसदी से अधिक है, यानी जो टोटल किसान है उनमें साठ फीसदी किसान क्या है, छोटे किसान है। तो छोटे किसान का जो कर्जा है वो माफ सरकार क्यों करेगी? छोटे किसान जो होते हैं वो क्या होंगे, वो अपना कर्जा दे सकते हैं, या कहें कि लोन वगैरह की व्यवस्था अगर कम लोन पर दिया जा रहा हो तो उसकी व्यवस्था कर सकते हैं। फिर बड़े किसानों का करेंगे तो होता क्या है, यहाँ एक नया विवाद पैदा होता है कि बड़े किसान किसान जो है उनका क्या कर रही है सरकार, कर्जा माफ कर रही है और छोटे का नहीं कर रही, तो एक बड़ा विवाद इससे पैदा होता है। ठीक, इसके अलावा राबार्ट की रिपोर्ट में बताया गया 2021-22 में जो इनका किसानों का कर्ज है वो कितना है, तेईस दशमलव चार चार लाख करोड़ रुपया का कर्जा है। अगर इतना बड़ा आ, कहना चाहिए कि राजस्व का नुकसान सरकार करेगी तो दूसरी लोक कल्याणकारी जो योजनाएं हैं उस पर खर्च कम हो जाएगा। इसलिए ये बिल्कुल समाधान का उपाय नहीं है कर्ज माफ़ी। इसलिए आप ध्यान रखना कि कर्ज माफ़ी का लिखना ऐसे कि कर्ज माफ़ी के आप समर्थन में भी है किसान के और समर्थन में नहीं भी है किसान के, तो उसमें फैक्ट बोलना नहीं कि समर्थन करते हैं समर्थन नहीं करते हैं। आपको क्या करना है, बता देना है कि सरकार ने दो बार ऐसा किया हुआ था और वर्तमान में इसका जो डेटा है वो इतना है। अगर ऐसा करेगी सरकार तो सोच ले, या सोच ले नहीं बोले, ऐसा कहना पड़ेगा कि 2021-22 में यहाँ पर तेईस दशमलव चार चार लाख करोड़ का कर्जा माफ करना होगा सरकार को। केवल एक बताना बस है, केवल वर्तमान स्थिति बस बता देनी है। तो वर्तमान स्थिति क्या है, पंजाब, हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के सभी प्रभावी किसान संगठन लगभग तीन माह से क्या कर रहे हैं, धरने दे चुके हैं, दे रहे हैं। इसके अलावा ट्रैक्टर मार्च, जेल भरो मार्च, दिल्ली चलो आंदोलन, कृषि बिल सुप्रीम, है ना, ये ये तीन काम इन लोग कर चुके हैं। क्या क्या, ट्रैक्टर मार्च, जेल भरो आंदोलन और दिल्ली चलो, ये कर चुके हैं। इसके अलावा क्या, तीन कृषि बिल सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर पर इन तीन कृषि बिल पर रोक लगाई थी पहले भी, और केंद्र सरकार द्वारा 2021 में इसको वापस लिया जा चुका है। यही वर्तमान स्थिति है। तो तीन बिल क्या क्या है, मूल्य आश्वासन और कृषि सेवा अधिनियम, किसान अधिकारिता और संरक्षण अधिनियम, किसान उत्पाद व्यापार और वाणिज्य अधिनियम और आवश्यक वस्तु संशोधन अधिनियम। इस पे जो प्रावधान है उसको लेकर के बहुत सारी आपत्तियाँ थी किसको, किसान को, और किसान बहुत ज़्यादा विरोध कर रहे थे इसका, इसलिए संसद में ये बिल वापस लिए जा चुके हैं और सरकार किसी तरह की नई व्यवस्था अभी तक के नहीं कर पाई है। ठीक है, ये भी आंदोलन का एक बहुत बड़ा कारण है। तो इसका समाधान क्या है वो बिंदु कुछ ध्यान में रखें। किसान, किसानों से किए गए युक्ति संगत वादे पूरे किए जाए। ध्यान रखना, मैंने क्या शब्द लिया, युक्ति संगत। ठीक है, मैंने कभी यहाँ पर क्या नहीं लिखा, मैंने यहाँ पर नहीं लिखा क्या सभी वायदे पूरे किए जाएँ। सभी वायदे पूरा करना मुश्किल है, इसलिए क्या कहा, युक्ति संगत वायदे पूरे किए जाएँ। दूसरा, स्वामीनाथन रिपोर्ट, एम एस स्वामीनाथन की जो रिपोर्ट है उसको क्या करे सरकार, उसको लागू करे। ठीक बात है, ये कर सकती है क्योंकि सरकार चाहती तो ये कर सकती बिल्कुल भी, इसलिए हम इसको अपने समाधान के उपाय में रखेंगे एम एस स्वामीनाथन रिपोर्ट, और किसान भी चाहते हैं कि इस रिपोर्ट को लागू किया जाए। आगे देखो, व्यावसायिक कृषि के समुचित नियम के लिए भी कानून बनाया जाए। व्यावसायिक कृषि के लेकर के जो समुचित कानून है एक बनाया तो गया था, लेकिन सही कानून था नहीं, इसलिए सरकार ने वापस ले लिया और फिर से वो कानून बनाएँगे तो विवाद कम होगा। किसानों के लिए संवैधानिक संस्था का निर्माण किया जाना चाहिए। जैसे आपने सुना होगा कि आयोग है, अब हर चीज़ के लिए आयोग बन गया है, एसटी के लिए, एससी के लिए, ओबीसी के लिए, महिला वर्ग के लिए, है ना, मानव अधिकारों के लिए, हर चीज़ के लिए आयोग बन रहा है। तो आप एक आयोग बनाओ ना जिसकी सुनवाई करे। ठीक है, आयोग एक ऐसा बनवाओ जो केंद्र स्तर पर हो, राज्य स्तर पर हो, किसान नामक आयोग बनवा लो। लेकिन आज तक ऐसा काम नहीं किया गया। किसानों की कोई प्रतिनिधि संस्था संवैधानिक तौर पर भारतीय राज्य व्यवस्था में दिखाई नहीं देती। ठीक, इसके अलावा क्या करें, आप सैटेलाइट बेस पर प्रत्येक राज्य के लिए प्रधान फसल का निर्धारण किया जाए। कहने का मतलब है सैटेलाइट से देखा जा सकता है कि किस क्षेत्र में किस तरह की जमीन है और वहाँ पर कौन सी फसल प्रधान रूप से बोई जा सकती है। आप ये चेक कर लीजिए और प्रत्येक राज्य का क्या करिए, एक प्रधान फसल रखिए और वहाँ पर ही क्या हो, वो एमएसपी लागू कर दीजिए। तो होगा क्या कि जो बड़ी फसलें हैं, जिन भी राज्य की जैसी भी बड़ी फसलें हैं, वहाँ पर क्या होगा, एमएसपी ठीक तरीके से काम करेगा, सरकार निगरानी तंत्र को भी अच्छा कर सकती है। लेकिन सब जगह पर, सभी राज्यों पर अलग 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 फसलों के लिए एमएसपी निर्धारित कर देते हो तो तकलीफ ज़्यादा रहती है। अगर देखो, मूल्य निर्धारण के अलावा उचित मूल्य प्राप्ति की निगरानी पर भी ध्यान दिया जाए। जैसे आपने सुना होगा कि किसान चले गए मंडी में और मंडी जा करके उन्होंने क्या किया, अपना किसान ने अपना फसल बेचने के लिए उसने दरख्वास्त लगाई। तो फसल का रेट पूछेंगे क्या रखे हुए हो, तो एमएसपी के ये रेट है, उससे कम में ले सकते हो क्या। सरकारी जो अधिकारी हैं वही क्या करते हैं, नेगोशिएट करने लगते हैं।
तो किसान क्या होते हैं, उससे परेशान होते हैं, उनको जो एमएसपी है उससे भी कम रेट में बेचना पड़ता है। मान लीजिए वो कम रेट अधिकारी ने मांगा, मान लीजिए पंद्रह रुपये किलो मांग रहा है और इन्होंने क्या कर दिया, एमएसपी पंद्रह रुपये किलो है और किसान ने पंद्रह रुपये किलो मांगा, तो किसान को कहेंगे कि क्या ग्यारह रुपये में लोगे, दस रुपये में लोगे, तो दस रुपये में ले तो कैसे देगा भाई, एमएसपी का रेट तो पंद्रह का है, तो बाहर निकल जाएगा और उसके बाद कोशिश करेगा कहीं से पहुँच वगैरह लगाने का कि हमारा फसल जो पंद्रह रुपये में खरीद लिया जाए, और नहीं दिया जाएगा तो क्या करेगा, बाहर किसी दलाल को पकड़ेगा और कहेगा कि दस रुपये, ग्यारह रुपये, बारह रुपये में ही ले लो हमारा जो फसल है। और ये जो दलाल होगा वो किसी सरकारी कर्मचारी का ही होता है कई बार। तो सरकारी कर्मचारी जैसे ही पता चलता है कि ये बारह रुपये में ले रहा है तो कहता है कि एमएसपी रेट तुम्हारा पंद्रह लिख देंगे और तीन रुपये चार रुपये जो भी बचेगा उसको हम अपने जेब में रख लेंगे। तो जो प्राप्ति है यहाँ पर उचित मूल्य प्राप्ति, इसको लेकर के कोई निगरानी व्यवस्था नहीं की गई। इसके अलावा भंडारण व्यवस्था भारतीय किसानों के लिए तो बिल्कुल ही दूभर है, क्योंकि किसान क्या करता है अपने लिए भंडारण व्यवस्था जैसे तैसे बनाया रहता है, लेकिन लंबे टाइम तक अपने किसान की फसल को अपन वो रख ही नहीं सकता, इसलिए मजबूरी में बेचता है और उसको सही कीमत नहीं मिल पाता। इसलिए भंडारण व्यवस्था को सरकारी तंत्र पर क्या किया जाए, बहुत अच्छा विकसित किया जाए, या कहना चाहिए ऐसी व्यवस्था की जाए कि सरकारी तंत्र जो है वो भंडारण व्यवस्था के कारण किसानों को अधिक लाभ दे पाए, ऐसी कोई व्यवस्था की जाए। इसके अलावा जो महत्वपूर्ण पॉइंट है वो क्या है, एमएसपी का वैधीकरण, यानी कि जो एमएसपी है यानी कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस है उसका वैधानिकरण कर दिया जाए, यानी उसको क्या कर दिया जाए, कानूनी रूप इतना अच्छा दिया जाए कि उसका फिर आ, कहना चाहिए कि उसका जो आ, जो कानूनी रूप है या कानूनी प्रभावशीलता है उसके कारण किसी तरह का अनियमितता ना निकल करके आए, इस तरह की व्यवस्था यहाँ पर की जाए, यानी उसको वैधानिकरण किया जाए या फिर संवैधानिकरण कर दिया जाए तो भी बढ़िया है। ठीक है, तो उपयुक्त समाधान के बिंदु किसानों की समस्या का निपटारण किया जा सकता है, ऐसा हमारा मानना है। तो निष्कर्ष में आकर के क्या कहेंगे, निष्कर्ष में कहेंगे किसानों की समस्या का समाधान तभी किया जा सकता है जब सरकार द्वारा इसके मध्य सक्षम क्या किया जाए, संवाद किया जाए। तो यहाँ पर विरोध कर रहे हैं किसान, तो लगातार आप क्या करो, संवाद रखो ना भाई, संवाद ही बंद कर दे रही सरकार। अब सरकार संवाद बंद कर देगी तो यहाँ पर समाधान के रास्ते ही खत्म हो जाएंगे। इसलिए कहते हैं संवाद कर इनके कार्यों में होने वाली असुविधाओं की जानकारी लिया जाए, क्योंकि भारत एक कैसा देश है, कृषि प्रधान देश है। ये बात हमको भूलनी नहीं चाहिए, ना सरकार को भूलनी चाहिए कि भारत एक कृषि प्रधान देश है। अगर आप कृषि पर ध्यान नहीं देंगे तो प्राथमिक क्षेत्र नहीं सुधरेगा, प्राथमिक क्षेत्र नहीं सुधरेगा, द्वितीयक क्षेत्र नहीं सुधरेगा, द्वितीयक के कारण फिर तृतीयक क्षेत्र भी नहीं सुधरेगा। इसलिए प्राथमिक क्षेत्र पर ध्यान रखना जरूरी है, कृषि प्रधान देश है।
एवं फ़सलों को लहलाते देश के सच्चे निर्माता यहाँ के किसान ही हैं। अतः सरकार यह कर्तव्य बनता है कि वो किसानों के द्वारा किए गए युक्ति संगत वादों को पूरा करे, ताकि देश के किसान अपने कार्यों को लगन से करते रहें और कृषि प्रधान देश की नींव हमारे से यहाँ से बनी रहे और विकास कार्य होता रहे। तो इस पैटर्न में मैंने एक जनरल पैटर्न में क्या कर दिया है, एक निबंध आपके लिए प्रस्तुत कर दिया है। अगर एग्ज़ाम में आता है तो उसमें बहुत सारे चीज़ें जो है वो काम की मैंने डाल दी है। खासकर डेटा वाला जो पोर्शन है वो एकदम सही डेटा है, आप उठा करके उसको अपने एग्ज़ाम में उपयोग कर सकते हैं। ठीक, आशा करता हूँ पसंद आया होगा। तो आते हैं नेक्स्ट निबंध पे। अगला जो निबंध है, अगला निबंध देखिए, भारत के पड़ोसी देश और विदेश नीति। अब ये मैंने निबंध क्यों उठाया, क्योंकि लंबे टाइम से आपने देखा होगा मालदीव के साथ विवाद एक चल रहे थे। तो मालदीव क्या है, भारत का एक पड़ोसी देश है और उसके साथ विवाद चल रहा है, मतलब बाकी सारे पड़ोसियों के साथ भी संबंध पर प्रश्न आ सकते हैं। इसलिए मैंने क्या किया, भारत के पड़ोसी देश और विदेश नीति एक सिंपल सा निबंध डाला हुआ है। देखिए इसको पैटर्न कैसे शुरू किया हुआ है। तो भारत की दक्षिण एशिया का प्रमुख देश है, जिनमें से कौन कौन है दक्षिण एशिया में? अफगानिस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, श्रीलंका, मालदीव शामिल। स्पष्ट तौर पे हमने कहा कि हमारी दक्षिण एशिया के पड़ोसी देश कौन है? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, ठीक, ये हो गए। इसके अलावा क्या हो गए? गैर दक्षिण एशिया, ये जो दक्षिण एशिया में नहीं पड़ते उनमें कौन है? चीन है और कौन है? म्यांमार। तो चीन और म्यांमार भी हमारे पड़ोसी हो गए, एक बार में हमने बता दिया, क्योंकि टॉपिक ही क्या है? <coughs> भारत के पड़ोसी है ना। तो भारत की विदेश नीति का व्यापक उद्देश्य क्या है वो भी हम देख लें। किसी अन्य देश की तरह अपने राष्ट्रीय हितों को सुरक्षित करना, और राष्ट्रीय हितों का दायरा काफी व्यापक भी है। अब व्यापक उदाहरण हमने उदाहरण के लिए डाल दिया, क्षेत्रीय अखंडता की रक्षा, हमारी सीमाओं की सुरक्षा, सीमा पार आतंकवाद का मुकाबला करना, ऊर्जा सुरक्षा प्रदान करना, खाद्य सुरक्षा, सुरक्षा, साइबर सुरक्षा, यानी संक्षेप में कहें कि पारंपरिक और गैर पारंपरिक खतरों से भारत को बचाना ही क्या है, हमारी विदेश नीति का उद्देश्य है। तो दो चीजें मैंने स्पष्ट क्लियर कर दी कि एक तो हम क्या करें, कौन है हमारे पड़ोसी देश, और दूसरा विदेश नीति अगर हम लेकर चल रहे हैं तो उसका उद्देश्य क्या है। ये हमारी भूमिका में महत्वपूर्ण चीजें यहाँ पर आ गई। अब एक एक करके दक्षिण एशिया के दो संगठन जो महत्वपूर्ण संगठन है जिनमें देशों के नाम भी आ जाएँगे, तो एक है सार्क और दूसरा है बिम्स्टेक। तो सार्क के बारे में हमने क्या बात कही, भारत दक्षिण एशियाई सहयोग संगठन यानी कि दक्षिण एशियाई सहयोग संगठन सार्क की प्रक्रियाओं के माध्यम से दक्षिण एशिया के एकीकरण के लिए प्रतिबद्ध है। भारत हमेशा से ये काम करता आया कि सार्क संगठन को मजबूत करे। एक कई योजनाएँ भी लाई, जैसे कि सैटेलाइट की एक योजना लाई, लेकिन पाकिस्तान के कारण ये संभव ही नहीं हो रहा ना। तो सार्क के देशों के साथ में क्या है, प्रक्रियाओं के माध्यम से एकीकरण भारत हमेशा से चाहता है, उसके लिए प्रतिबद्ध है।
हालाँकि एक संगठन के रूप में सार्क जब सुपुर्दगी के मामले में मापा गया तो अपेक्षाओं पर खरा नहीं उतर सका। सुपुर्दगी कहने का मामले में यहाँ पर मतलब हो गया कि संगठन के रूप में जो कार्यशीलता है सार्क की, वो बेहद कम रही है। केवल केवल मीटिंग बस करते रहे, लाभ इसका देखने को नहीं मिला है, इसलिए ये लाइन हमने लिखी। इसके अलावा यह कई देशों के अस्तित्व में है, फिर भी दक्षिण एशिया विश्व का सबसे एकीकृत क्षेत्र बना हुआ है। कहने का मतलब यहाँ पर हो गया कि ये एकीकृत क्षेत्र हर जगह बनता है, ठीक है। तो एकीकृत क्षेत्र में क्या होता है, ढेर सारे व्यापार लागू होते हैं, जैसे फ्री ट्रेड एग्रीमेंट सब जगह लागू हो जाता है। जैसे यूरोप है, वहाँ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट लागू हो गया तो ढेर सारा लाभ सभी देशों को मिलता है। लेकिन यहाँ पर एकीकृत करना सभी देशों को बड़ा मुश्किल हो गया है पाकिस्तान के कारण, इसलिए इसका लाभ नहीं मिलता। इसके अलावा इसे बदतर बनाने के लिए भारत पाकिस्तान संबंधों और पाकिस्तान की बाधा की नीति सार्क में प्रतिकूल प्रगति पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ती है। ठीक बात है, पाकिस्तान की नीति हमेशा क्या रहती है, तो चीन को क्या करे, सार्क देशों में शामिल करे, यानी सार्क संगठन में शामिल करे, तो उसी कोशिश में वो रहता है। दूसरा क्या, आतंकवाद को छोड़ता नहीं है तो भारत उसका विरोध करता है, दूसरे देश भी विरोध करते हैं, और सार्क संगठन जो है वो है ना गर्त में चला जाता है, कोई व्यर्थ का नहीं, व्यर्थ का हो जाता है, कोई लाभदायक नहीं रह जाता। आगे देखो, इसका 19वां शिखर सम्मेलन हुआ था 2016 में इस्लामाबाद में सार्क का, जिसे भारत ने पाकिस्तान द्वारा सीमा पर आतंकवाद के निरंतर और राज्य संरक्षण और प्रयोजन को देखते हुए बहिष्कार करने का निर्णय लिया। ये बात आप जान ही रहे होगे, पाकिस्तान क्या कर रहा है, निरंतर आतंकवाद को राज्य संरक्षण प्रदान करता है, अपने राज्य में संरक्षण करता है और प्रायोजक भी है, यानी कि उसको पैसे भी देता है, उसका प्रचार करता है। उसका बहिष्कार करने का निर्णय लिया था भारत ने। तब बांग्लादेश, भूटान, नेपाल, इस सभी ने क्या किया था, भारत के निर्णय का समर्थन किया था। तब से लेकर के सार्क संगठन व्यर्थ हो गया है और पड़ा हुआ है, कुछ नहीं हो रहा, उसमें कोई लाभ नहीं। तो सार्क के पहली प्रति के प्रति प्रतिबद्धता रहते हुए भी भारत ने सार्क से आगे नजर आने लगा और भारत ने क्या किया, पाँच सार्क देशों को मिला लिया। किसको, यहाँ पर देखो, भारत, भूटान, बांग्लादेश, नेपाल और श्रीलंका, इनको मिलाकर एक और संगठन बनाया दक्षिण पूर्वी एशिया के देशों के बीच में अंतर सहयोग के लिए, अंतर क्षेत्रीय सहयोग के लिए एक मंच के रूप में क्या बना लिया, बिम्स्टेक। अब बिम्स्टेक का क्या फुल फॉर्म है, तो देखो, बंगाल की खाड़ी पहल for multi sectoral sectorial technical and economic cooperation, ये इसका नाम दे दिया गया। और यहाँ पर ध्यान केंद्रित कर रहा है भारत, क्योंकि करना जरूरी है। दक्षिण एशिया में अब पाकिस्तान के कारण बाकी देशों को तो छोड़ नहीं सकते ना, तो उन पर ध्यान केंद्रित कर रहा है। और भारत ने नवंबर 2016 में ब्रिक्स के गोवा शिखर सम्मेलन में भी ब्रिक्स के साथ आउटरीच बैठक, आउटरीच बैठक का मतलब होता है कि इस ब्रिक्स के मेन बैठक नहीं, लेकिन ब्रिक्स के बैठक को देख सकते हैं ऐसे देशों को आमंत्रित किया, जिनमें उसने किसको आमंत्रित किया था, बिम्स्टेक को जानबूझ करके चुना था।
भारत की नीति बिम्स्टेक द्वारा सार्क की जगह नहीं है, पर दोनों प्रासंगिक है। यानी कहने का मतलब है कि हम सार्क को भी एकदम अब नकारा नहीं कह दे रहे हैं, हमारे लिए दोनों फायदेमंद थे, सार्क भी और बिम्स्टेक भी, दोनों प्रासंगिक है, दोनों पूरक हैं, एक दूसरे के पूरक हो सकते हैं। लेकिन अब सार्क में नहीं चल पा रहा तो करें क्या, मजबूरी में ये कर रहे हैं। लेकिन ध्यान रखना, सार्क की जगह हमने बिम्स्टेक खड़ा किया, ऐसी कोई बात नहीं है। भारत चाहता है कि दोनों को लाभ भारत, दोनों संगठनों का लाभ भारत को मिले। आगे देखो, भारत और आसियान, चूंकि आसियान का एक देश भी हमारा पड़ोसी है, इसलिए आसियान के साथ संबंध हमारे अच्छे होने चाहिए। इसलिए सरकार ने आसियान के साथ संबंधों में अधिक गतिशील और कार्यवाही उन्मुख दृष्टिकोण की मांग की है। आसियान के भीतर एक उप क्षेत्र जिसका भारत के पूर्वोत्तर क्षेत्र के सापेक्ष निकटता अंतर्निहित लाभ है। ठीक बात है, कहने का मतलब है हमारा एक उप क्षेत्र है भारत का जिसका नाम है पूर्वोत्तर भारत। उस पूर्वोत्तर भारत में हमारी निकटता क्या है, हमारी आसियान देशों के साथ में है, जिसका लाभ मिलता है। सीएमएलवी देश यहाँ पर आते हैं, कंबोडिया, म्यांमार, लाओस और वियतनाम। इनके साथ भारत के आर्थिक संबंधों को बढ़ावा जब भी दिया जाएगा वह पूर्वोत्तर राज्य की भूमिका होगी, इसलिए काफ़ी ध्यान दिया जा रहा है। और अपनी सबसे महत्वपूर्ण पहल के रूप में भारत सरकार ने इस क्षेत्र में भारतीय निवेश को बढ़ावा देने के लिए 500 करोड़ रुपए, लगभग इकहत्तर दशमलव पाँच मिलियन अमेरिकी डॉलर के कोष के साथ भारतीय निर्यात और आयात में 2016 की परियोजनाओं के विकास कोष की स्थापना भी कर दी। यानी कि पूर्वोत्तर भारत को आगे बढ़ाने के लिए इन चार देशों के साथ में 500 करोड़ का कोष निर्धारित कर दिया भारत ने, ताकि क्या हो, इस क्षेत्र में विकास हो। ठीक है, ध्यान में रहेगा। तो आसियान को भी हमने ले लिया। आगे देखो, भारत और पाकिस्तान विशेष तौर पर बात करनी पड़ेगी। तो भारत ने आतंक और वार्ता एक साथ नहीं हो सकते, ये ध्यान में रखना हमेशा विदेश नीति में। पाकिस्तान के साथ हमारा एक बात हमेशा रहता है कि आप आतंकवाद को छोड़ोगे तो ही क्या होगा, संवाद होगा, नहीं तो व्यर्थ है संवाद। तो ये बात हम डिसाइड करके रख चुके हैं। एक दृढ़ नीति अपनाई है और यह बहुतायत से स्पष्ट कर दिया है कि जब तक पाकिस्तान द्वारा राष्ट्र प्रायोजित आतंकवाद और समर्थित आतंकवाद पर लगाम लगाने और भारत के विरुद्ध निशाना साधने और कश्मीर को हस्तक्षेप रोकने से ठोस और सत्यापन योग्य ठोस कदम नहीं उठाएगा मतलब पाकिस्तान, तब तक कोई विचलन नहीं किया जाएगा। यानी कि हमारी विदेश नीति तब तक के नहीं बदलेगी। ठीक है, तो पाकिस्तान के साथ ये नीति रही। भारत और चीन के कैसे रहे, तो भारत और चीन के बांटने वाले मुद्दों में निकट भविष्य में समाधान होने की संभावना नहीं है। अब मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि देखो हर मुद्दा कैसा है, टकराहट वाला मुद्दा है, इसलिए क्या कहा जाता है इसको लेकर के बहुत सटीक ये जानकारी है, ध्यान रखना अपने निबंधों में काम में लेना।
इस निबंध, इस बीच भारत ने आशा, भारत से आशा की जाती है कि जब भी, है ना, संभव हो, जैसे व्यापार और निवेश के क्षेत्र में तो चीन के साथ में व्यापार भी करे और निवेश भी करे, और जब आवश्यक हो तो उसका क्या करे, डोकलाम जैसे विवाद जैसे वो सामना किया था भारत ने, वैसा उसका सामना भी करे, और जब भी अवसर की मांग हो, चीन के प्रभाव से उसका मुकाबला करने की ज़रूरत पड़े हो, मांग हो मुकाबला करने की, तब चीन के साथ प्रतिस्पर्धा करते हुए चीन का मुकाबला भी करे। यही एक तरीका है और कोई चीन का तरीका नहीं, क्योंकि चीन जो है वो कभी भी ईमानदार नहीं रहता, अपने संबंधों में सत्य निष्ठा का पालन नहीं करता, इसलिए उसके साथ ये नीति होती है। ये लाइनें मैंने कहाँ से ली, विदेश नीति जो होती है है ना, विदेश मंत्रालय की जो साइट है वहाँ मुझे लाइन मिली, बहुत कमाल की थी, इसलिए ले लिए। आगे निष्कर्ष देखो, अब ये भारत निष्कर्ष देखो, अब भारत जो है यह सुनिश्चित करने के लिए बाध्य है कि वह वैश्विक एजेंडे को आकार देने में तेजी से महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। यानी हमारी स्थिति आज ऐसी है कि विश्व को हम प्रभावित कर सकते हैं और विश्व को नीति निर्धारण करने में हमारी भूमिका है। यह नियम का अनुगामी बनने, यानी नियम को बना दिया और हम केवल नियम का पालन करने हैं, ऐसा वाला की बजाय हम क्या हो गए हैं, नियम निर्माता हो गए हैं। और यह बहुध्रुवी विश्व में एक मजबूत ध्रुव के रूप में उभर रहा है। यानी कहने का मतलब बहुत सारे देश उभर रहे हैं, उनमें से एक भारत भी क्या है, एक ध्रुव भारत भी है जो उभर रहा है। भारत दक्षिण एशिया के पड़ोसियों के रणनीतिक संबंधों को गुजराल सिद्धांत द्वारा मजबूती प्रदान करे। हमेशा गुजराल सिद्धांत हम लेकर के चलना होगा। गुजराल सिद्धांत का कहने का ये अर्थ है कि दक्षिण एशिया में बड़ा भाई कौन है, भारत है, और बाकी सब छोटे भाई हैं। तो उनको विशेष तौर पर क्या दिया जाए, विशेष तौर पर हम छूट दे सकते हैं, प्राथमिकता दी जा सकते हैं। इस बात को हमको ध्यान में रखना होगा हमेशा पड़ोसियों के साथ इस नीति में, और आशा और विश्वास व्यक्त की जा सकती है कि आगे चल करके क्या होगा, ये संबंध और सुधरे। ठीक है, इस तरीके से निबंध को हमने ले लिया। तो इस निबंध की खास बात यह है कि इसमें बेहद महत्वपूर्ण बातों को लिया गया और विवादों में बहुत ज़्यादा जाने की बजाय क्या किया गया है, एक ओवरऑल और समन्वित दृष्टि से मैंने इस निबंध को प्रस्तुत किया है। ठीक, जो आपके बहुत काम में आएगी, ध्यान में रखना। आगे देखो, इलेक्ट्रल बॉन्ड और चुनावी पारदर्शिता। ठीक है, इलेक्ट्रल बॉन्ड और चुनावी पारदर्शिता। तो इलेक्ट्रल बॉन्ड, ये देखो अभी एक नया मुद्दा था इलेक्टोरल बॉन्ड को लेकर के सुप्रीम कोर्ट में, तो ये भी निबंध इस बार का करंट में निबंध बड़ा विवादित है, तो इस बार कुछ निबंध आना चाहिए। तो देखिए भूमिका, हाल ही में माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने चुनावी चंदे के लिए सरकार द्वारा बनाई गई जो इलेक्टोरल बॉन्ड व्यवस्था है उसको क्या कर दिया, असंवैधानिक घोषित कर दिया। करते हुए इसे भारतीय संविधान के अनुच्छेद 19 एक के प्रावधान का उल्लंघन माना। ये बहुत करंट में था विवाद में। ठीक है, आखिर इस इलेक्टोरल बॉन्ड की व्यवस्था का सामयिक चर्चे में आने का, समसामयिक चर्चे में आने का क्या कारण है, ये हम देखेंगे।
तो देखो इसका कारण नीचे देखो 2017 के तत्कालीन वित्त मंत्री, ध्यान रखना ये लोग यहाँ पर नाम लिख देते हैं, नाम नहीं लिखना है। इसके अलावा वित्त मंत्री इलेक्ट्रल बॉन्ड व्यवस्था का आरंभ किया था, जिसमें कोई भी राजनीतिक दल दो हज़ार रुपये से अधिक का चंदा नहीं दे सकता। ठीक बात है, सॉरी क्या बोल रहा हूँ, <clears throat> अधिक चंदा जो है वो दो हज़ार रुपये कैश नहीं दिया जा सकता। और दो हज़ार रुपये तक दोगे और दो हज़ार रुपये ज़्यादा देना हो तो क्या करना होगा, एसबीआई द्वारा जारी किए गए इलेक्टोरल बॉन्ड से ही दे सकता है, यानी कि कैश में दो हज़ार रुपये देगा और दो हज़ार रुपये से ज़्यादा वो कैश नहीं दे सकता। ऐसे में इस इलेक्ट्रल बॉन्ड को असंवैधानिक घोषित करने के पीछे क्या कारण है, यह जानना आवश्यक है। तो इलेक्ट्रल बॉन्ड क्या है, देखो इलेक्ट्रॉन बॉन्ड क्या है कि किसी भी राजनीतिक पार्टी को चंदा देना हो तो क्या करना होगा, आप दो हज़ार रुपये सीधा कैश दे सकते हो, लेकिन दो हज़ार रुपये से ज़्यादा देना हो तो आपको क्या करना होगा, एसबीआई एक इलेक्ट्रल फॉर्म एक, एक इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में भी जारी करती है और ऐसे भी जारी करती है। वो बॉन्ड होता है, उसको खरीदने पर आपको अपना नाम वगैरह जानकारी देना पड़ता है एसबीआई को, और वो जो कार्ड आप लेकर के जाओगे किसको दे दोगे, किसी राजनीतिक पार्टी को दे दोगे, और राजनीतिक पार्टी क्या करेगी, उसको एसबीआई में ला करके उससे पैसे ले लेगी। उसको कहते हैं इलेक्टोरल बॉन्ड व्यवस्था। ये चुनाव के टाइम भी ये जारी किए जाते हैं एसबीआई के द्वारा, हमेशा जारी नहीं किए जाते, जब चुनाव होने वाला होता है तो ही जारी किए जाते हैं। ठीक है, इसके अलावा जब चुनाव में खरीद लेते हैं इलेक्ट्रॉनिक बॉन्ड, इलेक्ट्रल बॉन्ड, तो उस बॉन्ड को क्या करना होता है, पंद्रह दिन के अंदर आपको क्या करना होगा, भुनाना होगा राजनीतिक पार्टी को, नहीं तो क्या हो जाएगा, वो लैप्स हो जाएगा। ये व्यवस्था की गई थी, उसको असंवैधानिक घोषित करने का क्या कारण है उसको देखो। तो यहाँ पर से पहला तो कारण यहाँ पर है अनुच्छेद उन्नीस एक है ना, इस व्यवस्था के तहत अनुच्छेद उन्नीस एक में शामिल अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का उल्लंघन हुआ है। ठीक बात है, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के तहत क्या होता है कि भारत के जो नागरिक हैं उनको क्या है, सूचना का अधिकार प्राप्त है, अभिव्यक्ति और स्वतंत्रता का अधिकार प्राप्त है, और अनुच्छेद 19 के तहत ही क्या है, इसका उल्लंघन माना है किसने, सुप्रीम कोर्ट ने। दूसरा, सूचना के अधिकार भी हमको ये जानकारी देता है कि गुप्त मतदाताओं के बारे में जानकारी का अधिकार भारत के नागरिकों का है। कहने का मतलब जो भी इलेक्ट्रॉल बॉन्ड खरीद रहा है वो किसने खरीदा ये जानने का अधिकार किसको है, तो ये जानने का अधिकार हमेशा किसको होगा, भारत के नागरिकों का होगा। और नहीं बता रहे हैं मतलब क्या कि आपने भारत के संविधान का उल्लंघन किया या सूचना के अधिकार का उल्लंघन किया है तब भी ठीक है। पारदर्शिता और जवाबदेहिता, इससे चुनावी मामलों में गुप्त मतदान संबंधी पारदर्शिता और जवाबदेही में कमी आई है। ठीक बात है, सरकार की पारदर्शिता और जवाबदेही, सरकार की पारदर्शिता है, सरकार पारदर्शी रहेगी और जवाबदेह रहेगी जनता के प्रति, लेकिन इस व्यवस्था ने क्या किया, पारदर्शिता और जवाबदेही को ताक में रख दिया। इसके अलावा विदेशी फंडिंग का एक खतरा, बड़ा खतरा सुप्रीम कोर्ट ने कहा था, कहा कि अगर विदेशी भी अगर फंडिंग करने लगे तो आगे चल करके पैसा देकर के भारत में किसी राजनीतिक पार्टी को जिता सकते हैं और भारत का संचालन कोई विदेशी क्या कर सकता है, अपने हिसाब से कर रहे थे। मान लो चीन की कोई कंपनी है और उसने क्या किया, खूब सारे इलेक्ट्रल बॉन्ड खरीदा और दे दिया भारत को, और भारत में क्या हो गया, अपने पसंद की सरकार बना दी, तो भारत का संचालन चीन अपने हिसाब से करेगा। समझ रहे हैं कितना खतरा है, बहुत बड़ा खतरा है, ठीक है। तो विदेशी फंडिंग जो है उसको लेकर के चिंता व्यक्त की थी। आगे देखो वर्तमान स्थिति क्या है, तो चुनाव आयोग ने राजनीतिक पार्टियों के प्राप्त चंदे का ये तीस हज़ार है, तीस हज़ार दो सौ आठ ये है, तीस हज़ार दो सौ आठ करोड़ रुपए की थी, जिसमें से क्या बीजेपी को कितना मिला है पाँच हज़ार दो सौ इकहत्तर करोड़, इंडियन नेशनल कांग्रेस को कितना मिला नौ सौ बावन दशमलव दो नौ करोड़, है ना, डीएमके को मिला है यहाँ पर चार सौ इकतीस करोड़, टीएनसी को मिला हुआ है सात सौ छिहत्तर, सात सौ सड़सठ करोड़। तो ये करोड़ राशियाँ इस पे हैं जो जारी की है किसने, तो ये जो डेटा है वो चुनाव आयोग ने ही निकाला हुआ है, ठीक। तो वो डेटा मुझे मिल गया था, मैंने डाला हुआ है, लेकिन अभी ध्यान रखना ये डेटा अब अब जो है वो ये डेटा अपडेट हो रहा है लगातार, सुप्रीम कोर्ट में मामले जैसे आ रहे हैं, वीडियो बनने तक तो, तो ठीक था, ठीक है, आगे वो बदल जाएगा, तो आपको ध्यान में रखना है थोड़ा सा राजनीतिक क्रम को। इसके अलावा यहाँ पर एक चीज़ महत्वपूर्ण बताना था मुझे कि देखो मेंस की क्लास लगातार चल रही है COMPETITION ACADEMY में, अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो मॉर्निंग में सुबह सात बजे से चल रही है और इवनिंग में चार बजे से चल रही है, तो आप आकर के ज्वाइन कर सकते हो, दोनों लॉन्ग टर्म बैच है। इसके अलावा टेस्ट सीरीज मैंने बताया ही ऑनलाइन और ऑफलाइन चल रही है, बढ़िया हम लोग पढ़ा रहे हैं, आकर के ज्वाइन कीजिए। राइटिंग चेयर है हमारे यहाँ, एसी बेस्ड रूम है, ठीक है, सारे टीचर्स जो है वो काफ़ी क्वालिफाइड टीचर है, तो आकर के आप क्लास ज्वाइन कर सकते हैं। तो आगे आते हैं यहाँ पर वर्तमान स्थिति में एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स ने क्या किया है, जनहित याचिका में सर्वोच्च न्यायालय में एक प्रस्तुत की है, जिस पर न्यायालय ने यह निर्णय लिया गया है, जिसमें न्यायाधीश कौन थे, डी वाई चंद्रचूड़ हमारे यहाँ के सीजेआई हैं, और अन्य चार जजों ने यह निर्णय लिया है, जिनमें पाँच जीरो से फैसला दिया है, यानी ये पांचों के पांचों जजों ने इसको असंवैधानिक माना है, तथा एसबीआई को क्या किया है, तेरह मार्च को गुप्त मतदान का डेटा निर्वाचन आयोग को देने की बात भी कही है एसबीआई ने डेटा। इसके अलावा वर्तमान स्थिति ऐसी निर्मित हो गई है। तो देखिए इसमें समाधान क्या है, इलेक्ट्रॉन बॉन्ड को लेकर के जो विवाद है उसको लेकर के, तो समाधान के बिंदु ये हो सकते हैं कि दानदाताओं का नाम उजागर करने की चुनावी प्रक्रिया में पारदर्शिता लाई जाए, जिससे इस समस्या का क्या हो, समाधान होगा। कहने का मतलब है कि चुनावी प्रक्रिया में पारदर्शिता तभी हम मानेंगे जब सार्वजनिक तौर पर क्या किया जाए, दानदाताओं के नाम को घोषित किया जाए। दूसरा, सार्वजनिक नीति निर्माण की व्यवस्था लाकर सुचारू मतदान का संचालन करना, यानी सार्वजनिक नीति निर्माण जो प्रक्रिया होती है उसके तहत क्या करे सरकार, एक सुचारू मतदान संचालन व्यवस्था कर दे। कहने का मतलब है यहाँ पर जो मतदान संचालन है उसी में गड़बड़ी के लिए क्या किया जाता है, ज़्यादा मात्रा में चंदे की जरूरत है, यानी कि शराब बांट देंगे, साड़ियाँ बांट देंगे, कंबल बांट देंगे, है ना, नॉनवेज खिलाते हैं और ढेर सारे जो खर्चे करते हैं वो क्या करता है, सुचारू मतदान संचालन की व्यवस्था को डिस्टर्ब करता है, क्योंकि जिसके पास जितना ज़्यादा पैसा होगा उतनी ही चीज़ें बांटेगा और उतनी ही चीज़ें बांट करके क्या करेगा, उतनी ही चीज़ें बांट करके वो राज्य में या कहें जहाँ भी चुनाव हो रहा है वहाँ पर मतदाताओं को लुभा सके। इसलिए क्या किया जाए, सार्वजनिक नीति निर्माण भी इस पर ध्यान दें। तीसरा क्या, चुनावी खर्च में कमी करके चुनावी चंदे की सीमा को बाधित करके इसमें होने वाली समस्या से निपटा जा सकता है। ये बात भी ठीक है। चुनावी चंदे की जो सीमा है वो निर्धारित कर दी जाए ना कि किसी राजनीतिक पार्टी के इतना पैसा होगा और उससे पैसा वो ज़्यादा नहीं ले सकती, ऐसी लिमिट बाँध दी जानी चाहिए। लेकिन ये लिमिट बांधेंगे तब भी एक खतरा ये है कि जो छुपा करके रखेगा उसको क्या कर लोगे, हाँ लेकिन ये कि छुपा करके रखने में खतरा उनके लिए पैदा हो जाएगा। तो एक लिमिट तो बांधो कि एक चुनाव पार्टी को, राजनीतिक पार्टी को इतने पैसे ज़्यादा नहीं दिए जाएंगे। आगे देखो, चुनाव की प्रक्रिया को सरलता से संपादित किया जाना चाहिए ताकि इस पर आने वाले चुनावी खर्च में कमी आ सके। तो राजनीतिक पार्टियां इतना ज़्यादा चुनाव चंदा क्यों लेती है? क्योंकि चुनाव लड़ना ही इतना खर्चीला है। तो कोई ऐसी व्यवस्था की जाए जिससे चुनाव लड़ना कम खर्चे का सब्जेक्ट बन जाए, ठीक है। इसके अलावा चुनाव मतदान की प्रक्रिया में इसका अधिक से अधिक जांच किया जाना चाहिए ताकि इसमें होने वाले असंवैधानिक कार्यों की जानकारी हो सके। ठीक बात है, गुप्त मतदान की जो प्रक्रिया होती है, है ना, अधिक से अधिक जांच व्यवस्था पर आधारित हो। कहने का मतलब है कि जो गुप्त मतदान की प्रक्रिया है वो किस चीज़ से प्रभावित है, ये जब पता चल जाए कि शराब से कि दूसरी चीज़ों से प्रभावित है क्या, अगर उसकी जांच की जाए तो गुप्त मतदान की प्रक्रिया को अत्यधिक क्या किया जा सकता है, सरल बनाया जा सकता है, या कहना चाहिए कि ईमानदार बनाया जा सकता है। आगे देखो, सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 के तहत इसके प्रत्येक कार्यों की सूचना जनता और न्यायालय को मिलनी चाहिए। ये बात को कंफर्म करना चाहिए सूचना के अधिकार के तहत, हालांकि अभी ऐसा नहीं है। आगे देखें, निष्कर्ष लास्ट में आ जाते हैं। तो सरकार को क्या करना चाहिए, एक लोकतांत्रिक और कल्याणकारी राज्य के निर्माण हेतु उचित नीति नियमों का निर्माण किया जाना चाहिए। यानी चुनावी चंदे को लेकर के स्पष्ट तौर पर सरकार क्या करे, नियम और नीतियों का निर्धारण करे ताकि गुप्त रूप से किसी भी असंवैधानिक कार्य को अंजाम न दिया जा सके और इससे किसी भी राजनीतिक पक्षकार और जनता के मत को हानि भी न पहुंचे। उन्हें अपने मत मूल्य की जानकारी रहे, यानी कि जो दे रहे हैं मत, उनके अपने मत मूल्य की जानकारी तो रखो भाई कि किस पार्टी को हम दे रहे हैं, कौन सी पार्टी कैसी है, उतना तो कम से कम रखो, जिससे सामाजिक न्याय स्थापित हो सके। सरकारी कार्यों में पारदर्शिता अत्यंत आवश्यक है क्योंकि यह पूर्णतः जन विश्वास पर टिके कार्य हैं। सही बात है, जन विश्वास नहीं रहेगा तो लोग चुनाव में भाग नहीं लेंगे। और ऐसा होता भी है, चुनाव में कई जगह पर वोटिंग बहुत कम होती है क्योंकि लोग इस चुनावी प्रक्रिया को विश्वास नहीं करते, है ना, जिस पर जनता सरकार से उम्मीद लगाए बैठी हुई रहती है। अतः सरकार का यह परम कर्तव्य है कि वह अपने कार्यों में पारदर्शिता और जवाबदेहिता को बनाए रखे, जिससे समन्वयकारी और लोक हितैषी रूप में कार्यों का संपादन हो सके और देश सतत विकास की ओर उन्मुख होता रहे, चलता रहे। ठीक, तो ये इस तरीके से निबंध लिखा गया है। इसमें काफ़ी अच्छा डाटा भी मैंने डाल दिया है, तो आपकी जिम्मेदारी है कि इसको बहुत अच्छे से तैयार कर लीजिए ताकि आपके काम आए एग्जाम में। ठीक है।
आते हैं लास्ट निबंध है, एक चौथा निबंध, तो भारत की वैश्विक खेलों में भूमिका। ये पूरा का पूरा कैसा निबंध होगा ये पूरा पता चलता है देख करके ही फैक्ट डाले जाएंगे, क्योंकि वैश्विक खेलों में जो भूमिका है हमारी और हमारी उपलब्धियां ही बतानी होगी। तो मैंने उपलब्धियां ढेर सारी इसमें डाल दी हैं, लेकिन भूमिका और निष्कर्ष तो आप देख ही सकते हो। तो भारत ने आज़ादी के बाद विभिन्न क्षेत्रों में उपलब्धियां हासिल की हैं और खेल भी इससे अछूता नहीं है। भारत ने उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर के 2023 तक खेल के क्षेत्र में कई उपलब्धियां हासिल की, जिसमें कौन-कौन से गेम्स हैं, एशियन गेम्स हैं, कॉमनवेल्थ गेम्स हैं, क्रिकेट है, है ना, क्रिकेट विश्व कप यानी कि मेजबानी करना भी शामिल है। ऐसे में भारतीय खिलाड़ियों ने देश को समय-समय पर गौरवान्वित भी किया हुआ है। उन्नीस सौ तिरासी में लॉर्ड्स मैदान में पहली बार विश्व कप जीता, जबकि पिछले ओलंपिक में भी झंडा ऊंचा हम लोगों ने किया। ठीक, तो यहाँ पर हमने बात कह दी क्या क्या, तीन चीजें हमने बताई। एक तो क्या है, विश्व स्तर के आयोजन भारत कर रहा है, खेल प्रतियोगिताओं का आयोजन कर रहा है। इसके अलावा विभिन्न खिलाड़ियों ने क्या किया है, हमको गौरवान्वित किया है विभिन्न खेलों में, जिनमें से महत्वपूर्ण खेल कौन है, लॉर्ड्स मैदान में खेले गए ओलंपिक गेम्स, जो सबसे बड़े गेम्स होते हैं, उस पर भी हमने अपना झंडा ऊंचा किया है। ठीक, तो हमने इसमें भूमिका दे दी। अब इसमें उपलब्धियां बनानी पड़ेगी कि हमने क्या क्या किया है, क्या चीज़ का आयोजन किया, जिसमें कौन से खिलाड़ी ने बहुत अच्छा किया, यही इस पर बतानी पड़ेगी, तो भूमिका निकल करके आ जाएगी। तो देखो, आज़ादी मिलने के बाद टीम ने उन्नीस सौ अड़तालीस में लंदन ओलंपिक तो इंग्लैंड में दो एक से हरा करके स्वर्ण जीता हुआ था। ठीक है, भारत पहली बार एशियन गेम्स में मेजबानी कर रहा था उन्नीस सौ इक्यावन में। आज़ादी के बाद यह पहला बड़ा टूर्नामेंट था जिसका आयोजन भारत में हुआ था। एशियन गेम्स नई दिल्ली में चार से लेकर के ग्यारह मार्च तक करवाए गए थे। इनमें आठ खेलों में सत्तावन प्रतियोगिताएं हुई थी और कुल चार सौ नवासी एथलीटों ने इसमें हिस्सा लिया था। आज भले ही भारतीय पुरुष फुटबॉल टीम की हालत ज़्यादा बेहतर ना हो, लेकिन उन्नीस सौ इक्यावन के दौर में इस टीम ने एशियन गेम्स में स्वर्ण पदक जीता था। तो आज भले स्थिति नहीं है भले, लेकिन आज है, आ, उस टाइम पे थी। टीम ने इस प्रदर्शन में उन्नीस सौ पैंसठ का योगदान जो था वो भी दर्शाया और के डी जाधव स्वतंत्र भारत में व्यक्तिगत तौर पर ओलंपिक पदक जीतने वाले पहले भारतीय भी थे। उन्नीस सौ बावन में हेलसिंकी ओलंपिक में जाधव ने फ्री स्टाइल कुश्ती में कांस्य पदक भी जीता था। यह कुश्ती में भारत का पहला ओलंपिक पदक था। तो देखो, उन्नीस सौ बावन से ही खेलों में हमारी भूमिका बहुत अच्छी रही है। इसके अलावा भारत का कोई भी खिलाड़ी विंबलडन, टेनिस और ग्रैंड स्लैम के क्षेत्र में नहीं आया था, लेकिन यहाँ पर देखोगे तो रामानाथन कृष्णन ऐसे खिलाड़ी थे जो 1960 और इकसठ में विंबलडन के सेमीफाइनल में भी पहुंचे थे। इसके अलावा भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने भी मलेशिया के कुआलालंपुर में 1975 में हुए हॉकी कप में क्या किया था, स्वर्ण पदक जीता था। ये हमारी उपलब्धियां रही हैं। पुरुष हॉकी विश्व का यह तीसरा संस्करण था और फाइनल में भारत ने गोल के अंतर से पाकिस्तान को हराया था, दो एक के अंतर से मात दी थी। भारत के लिए सुरजीत सिंह और अशोक कुमार ने गोल दागे थे। अब ये पुराना डेटा है। भारतीय क्रिकेट टीम ने पहली बार, अब ये महत्वपूर्ण है, सबको याद रहता है, उन्नीस सौ में कपिल देव की कप्तानी विश्व कप जीता और भारत की युवा टीम ने महेंद्र सिंह जोन धोनी की अगुवाई में आगे चल के देखोगे, दक्षिण अफ्रीका में हुए पहले टी ट्वेंटी विश्व कप में खिताब भी जीता था। ये भी होगा आपको ध्यान में। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड बीसीआई ने एक महत्वपूर्ण आयोजन करता है, जानते हैं इंडियन प्रीमियम लीग, यानी कि आईपीएल की शुरुआत की या फ्रेंचाइजी टीमों की लीग बनाई गई थी, है ना। जैसे भारत ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया की एक गहरी छाप इसने छोड़ी है। निशानेबाजी और अभिनव बिंद्रा का 2008 का बीजिंग ओलंपिक का पुरुष में 10 मीटर एयर राइफल में स्वर्ण पदक, ये कोई नहीं भूल सकता, अभिनव बिंद्रा। आगे देखो, वह पहले से ऐसे भारतीय खिलाड़ी भी बने थे। जब अभिनव के एक स्वर्ण पदक के अलावा भारत ने बीजिंग में ओलंपिक में दो कांस्य पदक भी अपने नाम किए थे। तो ये उपलब्धियां भारत की रही हैं खेल के क्षेत्र में। कुछ अन्य खेल में देखें तो इसमें कॉमनवेल्थ गेम्स जैसे कि बहुउद्देशीय टूर्नामेंट का आयोजन पहली बार भारत में किया गया था। कॉमनवेल्थ मेजबान भारत ने 38 स्वर्ण पदक भी जीते थे और कुल 101 पदक जीते थे। वह पदक तालिका में पहली बार दूसरे स्थान पर भी पहुंच गया था। भारत ने 28 साल में लंबे अंतराल के बाद महेंद्र सिंह धोनी ने धोनी के नेतृत्व में वनडे क्रिकेट विश्व कप भी जीता था। ठीक, इसके अलावा आईसीएस आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी 2016 का आयोजन इंग्लैंड और वेल्स में किया गया था। तो भारत ने इसके फाइनल में मेजबान इंग्लैंड को पाँच रन से हराकर इस टूर्नामेंट को जीता था। ठीक बात है। 2017 में पुरुष अंडर 17 फुटबॉल विश्व कप का आयोजन भी भारत ने किया था। इसके अलावा पहली बार था जब भारत ने किसी फीफा टूर्नामेंट की भी मेजबानी की थी। पहले करते ही नहीं थे, लेकिन 2017 से ये शुरू हुआ था और फुटबॉल के क्षेत्र में हुआ था। बहुत अच्छी बात थी। भारत के स्टार महिला बैडमिंटन खिलाड़ी, अभी इनका नाम तो जानते हो, पीवी सिंधु ने बासेल में हुए 2019 के विश्व चैंपियन में महिला सिंगल्स का वर्ग खिताब भी जीता था। बहुत बड़ी बात थी ये। वह देश की पहली और एकमात्र खिलाड़ी है जो बैडमिंटन में विश्व चैंपियन है। भारतीय एथलीटों ने टोक्यो ओलंपिक 2021 में शानदार प्रदर्शन किया था। उस ओलंपिक ने कुल सात पदक भी जीते थे भारत ने। इसके अलावा भारत को इन खेलों में स्वर्ण पदक के अलावा दो रजत, चार कांस्य पदक भी मिले थे। भारत ने टोक्यो ओलंपिक में भी कुल मिलाकर बेहतर प्रदर्शन ही किया था। भारत में पहली बार शतरंज ओलंपियाड का आयोजन किया गया था, ये सुना होगा। इस टूर्नामेंट का आयोजन तमिलनाडु के मामल्लपुरम में 28 जुलाई से 9 अगस्त तक हुआ था और 2023 का डेटा आ गया। सात्विक साईराज रंकी रेड्डी और चिरा चिराग शेट्टी ने बैडमिंटन की रैंकिंग में नंबर एक स्थान प्राप्त किया था। अभी अभी आपने सुना होगा। और एक महत्वपूर्ण एथलीट का नाम है नीरज चोपड़ा, जिसने स्वर्ण जीता था विश्व एथलीट चैंपियनशिप में। ठीक है, तो ये सारे डेटाज मैंने दे दिए हैं उन्नीस सौ इक्यावन बावन से लेकर 2023 तक का, जिसमें हमने खेल की महत्वपूर्ण भूमिका जो भारत की रही है, सारी भूमिकाएं हमने एक बार में लिख दी हैं। तो निष्कर्ष में हम क्या कहेंगे, उपलब्धियों की सूची अत्यंत लंबी है, अभी और भी खींचा जा सकता है, फिर भी इतना तो कहा जा सकता है कि विश्व के सभी खेलों और खेल प्रतियोगिताओं में भारत ने उत्कृष्ट प्रदर्शन किए हैं और हमें आशा और विश्वास करना चाहिए कि यह प्रदर्शन भी चिरकाल तक के जारी रहेगा, यानी हमेशा चलता रहेगा।
ठीक है, तो ये था हमारा निबंध का एक डिस्कशन, एक परिचर्चा। आशा करता हूँ ये आपको पसंद आया होगा। ठीक है, तो अगर आपको ये पसंद आया है तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, इसके अलावा अपने सुझाव भी दीजिएगा। ठीक है, स्क्रीनशॉट ले करके आप क्या कर सकते हैं, इसके डेटा भी सेव कर सकते हैं, इंपॉर्टेंट डेटा है। इसके अलावा आपको क्लास ज्वाइन करना हो तो ऑनलाइन क्लास भी, मेंस की कुछ क्लासेस ऑनलाइन अवेलेबल हैं। और इसके अलावा ऑफलाइन क्लास डेली चल रही है, मैंने बताया शाम को चार बजे है और सुबह सात बजे ये क्लासेस कंटिन्यू चल रही है, तो आ करके आप ज्वाइन कीजिए। अच्छे बैचेस हैं, अच्छे क्लासरूम्स हैं, अच्छे टीचर्स हैं। ठीक है, तो आशा करता हूँ कि <clears throat> आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। ठीक है, मिलता हूँ कि अगले किसी भी वीडियो में, तब और चर्चा करेंगे और निबंधों पर। ठीक है, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।